वेटेज को बढ़ाने के लिए वो नीचे लिख लेते हैं business coach. सौ में से अट्ठानवे प्रतिशत स्पीकर वो लोग हैं जिन्होंने या तो रियल लाइफ में बिजनेस किया ही नहीं, या वो अपने बिजनेस में फेल हो गए हैं और उसके बाद उनको लगा कि भाई लोगों को सिखाने में ज्यादा पैसा मिलता है, चलो सिखाना शुरू कर देते हैं, या उन्होंने सच में अपनी लाइफ में रियल बिजनेस में ग्रोथ हासिल की है। या आप ट्रेनिंग सेल कर रहे हैं तो वो आपका ट्रेनिंग सेल का बिजनेस बड़ा हो गया तो आप लोगों का बिजनेस बड़ा करा रहे हैं।
Dr. Amit Maheshwari इतनी एनर्जी लगाते हैं तो मुझे लगता है कि मुझे भी अपने अपना जो भी मैं प्रोफेशन करता हूँ उसमें भी मुझे अपनी एनर्जी पूरे के तरीके से लगानी चाहिए।
यहाँ पर आने से मुझे मेरे पर्सनल प्रोफेशन के अंदर ही कम से कम सात आठ लोग मिल गए जो शायद मेरे फ्यूचर क्लाइंट्स बन जाएंगे।
Amit Maheshwari जी की एक बात मुझे सबसे अच्छी ये लगी कि अभी तक उन्होंने जितनी भी ट्रेनिंग्स या जितने भी सेमिनार किए हैं वो सारे उनके प्रैक्टिकल अनुभव पे बेस है।
हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है Dr. Amit Maheshwari और बाय प्रोफेशन मैं एक business trainer, corporate trainer and motivational speaker हूं और मेरी कंपनी है मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन की मैन्युफैक्चरिंग एंड एक्सपोर्ट करते हैं। आज पूरे भारतवर्ष में हमारा फ्रेंचाइजी और डीलरशिप नेटवर्क है। फ्रेंड्स, मैं आज आपसे एक सवाल पूछता हूं, what you need for success, आपको सफलता के लिए क्या चाहिए? हम में से बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि कोई दे दे मेरा साथ और पकड़ के मेरा हाथ मुझे मेरी मंजिल तक पहुंचा दे। इसके लिए हम फेसबुक पर, यूट्यूब पर, इंटरनेट पर बहुत सारे motivational speaker, business coach, adviser, mentor और कंसल्टेंट्स को यूट्यूब, फेसबुक, इंटरनेट पर ढूंढते रहते हैं, उनसे चीज़ों को सीखने का प्रयास करते हैं। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, if you have dream to get success and don't know what to do, how to do, when to do, where to know, then answer is yes. हाँ, अगर आप अपने सपनों को साकार करना चाहते हैं, अपने जीवन में सफलता हासिल करना चाहते हैं और आपको नहीं पता क्या करें, कैसे करें, कहां से जानें, तो सच में आपको motivational speaker, business coach, adviser, mentor और कंसल्टेंट की जरूरत है। लेकिन मेरा आप लोगों से एक प्रश्न है कि आखिर इनमें से कौन आपको business coach चाहिए, Mentor चाहिए, कंसल्टेंट चाहिए, इनमें से आपके लिए कौन बेस्ट है? या केवल motivational speaker से मोटिवेट होकर आप तैयार तो हो जाएं कि कुछ करना है, पर आपको पता ही ना हो कि लाइफ में मुझे करना क्या है। आपको इनमें से क्या चाहिए, इस बात का निर्णय लेने से पहले ना आपको बहुत कुछ चीजों को पहले जानना जरूरी है। आज अगर आप देखेंगे आपके चारों तरफ हर जगह कंटेंट भरा हुआ है, चाहे फेसबुक हो, यूट्यूब हो या इंटरनेट हो, और बहुत सारे motivational speaker, life coach, story teller, inspirational speaker, leadership consultant, ये जो काम करते हैं ना, इनके काम की वेटेज, इनके नाम की वेटेज को बढ़ाने के लिए वो नीचे लिख लेते हैं business coach, मतलब motivational speaker and business coach, life coach and business coach, story teller and business coach, inspirational speaker and business coach, leadership consultant and business coach. अब प्रश्न ये उठता है कि आप इनमें से किसका चयन करें, क्योंकि ये वेटेज के लिए अगर लिख लेते हैं ना, तो क्या वास्तविकता में आपके जीवन में कोई ट्रांसफॉर्मेशन कर सकते हैं?
ध्यान रखिएगा, चार तरह की ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी होती है और वो चार तरह की ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी क्या है? वो होती है ट्रेनिंग, एडवाइजिंग, कंसल्टिंग और कोचिंग के जरिए। अब आपको यह समझ में आना चाहिए कि आपको ट्रेनिंग चाहिए, एडवाइजिंग चाहिए, कंसल्टिंग चाहिए या कोचिंग चाहिए या मेंटोरशिप चाहिए। इस बात को समझने से पहले ना इनका मीनिंग आपको क्लियर होना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेनिंग की। एक ट्रेनर जो आपको ट्रेनिंग देता है उसके साथ क्या है कि वो आपके एटीट्यूड, स्किल और नॉलेज को अपलिफ्ट करता है। एक ट्रेनर का काम है कि आपकी नॉलेज को, आपके स्किल को, आपके एटीट्यूड को अपलिफ्ट करना, ताकि आपकी पर्सनैलिटी में वो स्पार्क आ सके कि आप लोगों को प्रभावित कर सकें, आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस आ सके कि आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकें। इसका तरीका क्या है? वन टू वन कोचिंग आप ले सकते हैं या आप ग्रुप ट्रेनिंग ले सकते हैं। मतलब या तो वन टू वन एक ट्रेनर के साथ इनडायरेक्ट या डायरेक्ट ट्रेनिंग ले सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन, या आप ग्रुप फॉर्मेट में भी जा सकते हैं जहां पर बहुत सारे लोग एक ट्रेनर से एक तरह की ट्रेनिंग लेते हैं, ताकि आप अपनी एबिलिटी को एनहांस कर सकें, अपनी योग्यता को बढ़ा सकें, ताकि आप अपने लक्ष्यों को हासिल कर सकें। दूसरा जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है? एडवाइजिंग। एक एडवाइजर जो होता है ना, उसका काम होता है सलाहकार के रूप में। वो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को एडवाइज करता है ताकि वो एक पर्टिकुलर फील्ड में अपने प्रश्नों का, जो उनके मन में प्रश्न है, उसका जवाब पा सके, या अगर उनके प्रश्नों में कहीं कोई कमी रह गई है, उनके विचार में कोई कमी रह गई है, तो वो एड ऑन कर सके। हाँ, यहां पर यह समझना बहुत जरूरी है कि जो एडवाइजिंग होती है ना, उसके लिए एक पर्सन को डोमेन नॉलेज होना बहुत जरूरी है। अभी डोमेन नॉलेज क्या है? दो तरह की नॉलेज होती है, domain knowledge and functional knowledge. Domain का मतलब होता है किसी पर्टिकुलर फील्ड में नॉलेज। जैसे आप एक अच्छे फाइनेंशियल एडवाइजर की नॉलेज ले सकते हैं अगर आपको फाइनेंस के बारे में जानना है, आप मार्केटिंग की नॉलेज ले सकते हैं, मार्केटिंग की एडवाइस ले सकते हैं, या आप लीगल की एडवाइस ले सकते हैं। ये सब कौन होते हैं? एडवाइजर्स होते हैं। क्योंकि एक लीगल एडवाइजर आपको कानून से संबंधित सलाह तो दे सकता है, बिजनेस को कैसे बड़ा करना है ये सलाह नहीं दे पाएगा। या फाइनेंस एडवाइजर जो होता है, फाइनेंशियल एडवाइजर जो होता है, वो फाइनेंस से संबंधित एडवाइजिंग करता है आपको, मार्केटिंग वाला मार्केटिंग से संबंधित एडवाइजिंग करता है। तो एडवाइजर का रोल क्या होता है कि आपकी लाइफ में आपके क्वेश्चंस को, आपके if and but को सॉल्व करना, प्रो एंड कॉन्स को समझाना, और वो भी एक डोमेन में, ना कि ओवरऑल फंक्शनिंग में। अब बात करते हैं कंसल्टिंग। अब ये कंसल्टिंग क्या है? कंसल्टेंट वो पर्सन होता है जिसको किसी भी बिजनेस या किसी भी प्रोफेशन की प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के साथ इन डेप्थ नॉलेज होती है, क्योंकि उसने उस काम को किया होता है। इसके लिए जरूरी क्या है कि अगर आप अपने बिजनेस की स्ट्रेटेजीज को डिजाइन करना चाहते हैं तो आपको जरूरत है एक राइट कंसल्टेंट की, जो आपको इन डेप्थ नॉलेज दे सके, क्योंकि वो इन डेप्थ नॉलेज उसने अपने एक्सपीरियंस से ग्रैब की है। सेल्स स्ट्रेटेजी कैसे डिजाइन करनी, क्योंकि उसने अपने बिजनेस में सेल फॉर्मेट पे काम किया है। मार्केटिंग कैसे करनी, क्योंकि लीड जनरेशन उस कंसल्टेंट ने अपने बिजनेस में जनरेट की होगी। इसके अलावा ग्रोथ स्ट्रेटेजी, अगर वो कंसल्टेंट अपने खुद के बिजनेस को, रियल बिजनेस को एक्सपेंशन की ओर ले गया है, तभी वो ग्रोथ स्ट्रेटेजी की सही प्लानिंग आपके बिजनेस के लिए कर सकता है। एक्सपेंशन स्ट्रेटेजी की कैसे हम बिजनेस में एक्सपेंशन करें, ध्यान रखिए एक कंसल्टेंट आपके बिजनेस के लिए बहुत बेहतर हो सकता है, बशर्ते उसके पास प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हो, बिजनेस या इंडस्ट्री का। और यही एक सबसे बड़ी समस्या है, हर व्यक्ति, हर motivational speaker, हर कोच अपने आप को कंसल्टेंट कहता है, पर रियल लाइफ प्रैक्टिकल उसने किया नहीं होता, खुद बिजनेस रन नहीं किया होता, खुद इंडस्ट्री चलाई नहीं होती, इसलिए इंडस्ट्री में आने वाली समस्याओं के बारे में भी उनको पता नहीं होता। तो ये समझना बहुत जरूरी है। कंसल्टिंग के बाद है कोचिंग। जिस तरह से ट्रेनिंग होती है ना, उसी तरह से कोचिंग भी होती है, पर ट्रेनिंग एंड कोचिंग में थोड़ा सा डिफरेंस है। कोचिंग भी वन टू वन हो सकती है या ग्रुप कोचिंग हो सकती है। इसका फायदा क्या होता है, किसी भी कोच से जब हम एक नॉलेज को ग्रैब करते हैं तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये देखा जाता है कि उस कोच ने क्या प्रैक्टिकली वो चीजें हासिल की हैं, अचीव की हैं, प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ वो किस पर्टिकुलर फील्ड में काम करते हैं। जैसे लाइफ कोच, और लाइफ कोच का काम क्या है, आपकी लाइफ को बेहतर बनाना, आपकी लाइफ में सोचने के नजरिए को बदलना, आपके पॉजिटिव माइंडसेट को डेवलप करना लाइफ कोच का काम होता है। जैसे फिटनेस कोच, अगर फिटनेस कोच है तो उसने कहीं ना कहीं फिटनेस में कोई अचीवमेंट की होगी, जिसकी वजह से वो फिटनेस में आपको भी अपलिफ्ट कर सकता है। मतलब आपको कितना काम करना है, कैसे काम करना है, कैसे एक्सरसाइज करनी है, कैसे वर्कआउट करना है, उसका शेड्यूल क्या होगा, उसकी प्रोग्रामिंग क्या होगी, वो सब कुछ एक एक्सपीरियंस्ड फिटनेस कोच आपको बता सकता है। ठीक यही बात स्पिरिचुअल कोच की बात होती है। अगर आप आध्यात्म में अपने जीवन को सफल बनाना चाहते हैं, उन्नति की ओर जाना चाहते हैं, सुख शांति और समृद्धि की ओर जाना चाहते हैं, तो आपको स्पिरिचुअल कोच की जरूरत है। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, अगर आप एक स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर हैं और आप अपने बिजनेस को स्केल अप करना चाहते हैं, लार्ज स्केल पर लेकर जाना चाहते हैं, डेवलप करना चाहते हैं, तो आपको जरूरत है एक सही business coach, business trainer, business consultant और बिजनेस Mentor का सिलेक्शन करने की। अब ये सिलेक्शन करें कैसे, तो ये सारी बात जो मैंने आपको बताई थी पहले इसको समझ लें। उसके साथ साथ ये जरूर चेक करें कि अपने बिजनेस में जिससे भी आप कंसल्टिंग कर रहे हैं, जिससे भी आप मेंटोरशिप कर रहे हैं, जिससे भी आप कोचिंग ले रहे हैं, जिससे भी आप लर्निंग कर रहे हैं, वो व्यक्ति क्या एक्चुअल में बिजनेस कर चुका है या नहीं। मतलब ग्राउंड रियलिटी पे उसको बिजनेस की नॉलेज है नहीं, क्या उसने बिजनेस में सच में खुद कोई सक्सेस हासिल की है। भारत जैसे देश में 100 में से 98% स्पीकर वो लोग हैं जिन्होंने या तो रियल लाइफ में बिजनेस किया ही नहीं है, या वो अपने बिजनेस में फेल हो गए हैं और उसके बाद उनको लगा कि भाई लोगों को सिखाने में ज़्यादा पैसा मिलता है, चलो सिखाना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा क्या उन्होंने अपनी लाइफ में कोई बेंचमार्क सेट किए हैं कि लोग उनके जैसा बनना चाहते हैं, उनके जैसा देखना चाहते हैं, उनके जैसा विजन रखना चाहते हैं, उनके जैसे बिजनेस की अचीवमेंट हासिल करना चाहते हैं, या उन्होंने सच में अपनी लाइफ में रियल बिजनेस में ग्रोथ हासिल की है। बड़ा बिजनेस का मतलब ये नहीं है कि आप अपने बिजनेस के बड़े की बात कर रहे हैं कि आप ट्रेनिंग सेल कर रहे हैं तो वो आपका ट्रेनिंग सेल का बिजनेस बड़ा हो गया तो आप लोगों का बिजनेस बड़ा करा रहे हैं। बड़े बिजनेस का मतलब है कि क्या आपने रियल में बड़ा बिजनेस किया है, अचीवमेंट्स आपने अपनी लाइफ में क्या-क्या अचीव किया है।
ट्रेनर होते हुए ट्रेनिंग इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहा मैं, कोच होते हुए, business coach होते हुए एक्चुअल बिजनेस की बात कर रहा हूं कि क्या आपने लाइफ में एक्चुअल बिजनेस किया है। अगर आप अपनी लाइफ में इनमें से किसी भी व्यक्ति को चाहते हैं business coach, business trainer, business consultant, mentor, तो आपको जरूरत है यह समझने की कि क्या उसको प्रैक्टिकल नॉलेज है या नहीं। क्योंकि आज बहुत सारे कोचेज, बहुत सारे ट्रेनर्स, बहुत सारे मेंटोर्स टीचिंग कर रहे हैं with the help of theoretical content, और वो कहां से लेते हैं? बुक और सम अदर रिसोर्सेज। आज इंटरनेट पर इतनी जानकारी भरी हुई है कि वो जानकारी को सर्च करते हैं, कंटेंट डिजाइन करते हैं और लोगों के सामने डिलीवर करते हैं। ग्राउंड रियलिटी का उनको पता नहीं होता कि अगर एक फैक्ट्री है तो प्रोडक्शन लेवल पे क्या प्रॉब्लम आती है, लेबर से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम है, उनको कैसे मैनेज करना है, बिजनेस में इनफ्लो और आउटफ्लो को कैसे मैनेज करना है, बिजनेस में इनफ्लो और आउटफ्लो के अलावा टीम का मैनेजमेंट कैसे करना है, बिजनेस में एडमिनिस्ट्रेशन कैसे करना है, फंड्स का मैनेजमेंट कैसे करना है, फंड्स के मैनेजमेंट के अलावा बिजनेस के एक्सपेंशन की प्लानिंग कैसे करनी है, राइट मार्केटिंग कैसे करनी है। ओवरऑल बिजनेस का फंक्शनल नॉलेज उनको नहीं होता, जिसकी वजह से कुछ समय तो वो कोचिंग करते हैं और बाद में वो अपना क्लाइंट चेंज कर देते हैं। इसीलिए आपको जो चीजें चेक करनी है उनमें से पहली चीज क्या है, he or she must have a real business. जिससे आप कोचिंग लेने जा रहे हैं, जिससे आप कंसल्टिंग कर रहे हैं, जिसको आप Mentor बना रहे हैं, उसके पास एक रियल बिजनेस का एक्सपीरियंस होना चाहिए। Know business problem and their solution, उसको पता होना चाहिए कि वास्तविकता में बिजनेस की प्रॉब्लम क्या है और उन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन क्या है। इसके अलावा उनको पता होना चाहिए कि ग्राउंड रियलिटी ऑफ बिजनेस क्या है या पॉसिबिलिटीज ऑफ मार्केट किस तरह की चल रही हैं, कि भविष्य में आने वाले समय में कौन-कौन सी ग्रोथ अपॉर्चुनिटी होगी, और जिस इंडस्ट्री को जिस तरीके से आप चला रहे हैं क्या उसको चलाने का वही राइट मेथड है। अगर आप ये सारा सिलेक्शन कर लेते हैं ना फ्रेंड्स, तो आप एक सही Mentor, सही गाइड, सही कोच, सही कंसल्टेंट के साथ अपने बिजनेस को उन संभावनाओं तक ले जा सकते हैं जिसको आप हासिल करना चाहते हैं। ये ठीक उस तरह से है कि जिम में आप जाकर एक्सरसाइज तो कर सकते हैं, पर क्या आप वैसी बॉडी बना सकते हैं जैसा एक प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर है? उसके लिए जरूरत होगी आपको ट्रेनिंग की, कोचिंग की, सही डाइट बताने के लिए अच्छे डाइटिशियन की जरूरत है, चीजों को सीखने की और समझने की, और ये निर्णय लेने की कि इतनी बड़ी भीड़ में से कौन व्यक्ति आपके लिए सही है। हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड न केवल एक मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट बेस्ड कंपनी है, बल्कि हमने अपने बिजनेस को एक्सपेंशन भी किया है। और अगर आपको लगता है कि हर बिजनेसमैन आपको कोच कर सकता है तो ऐसा संभव नहीं, क्योंकि एक बिजनेसमैन जिसने एक बिजनेस में सफलता हासिल की है, हो सकता है उसको दूसरे बिजनेस की नॉलेज ही ना हो, उसे पता ही ना हो कि इस, इस इंडस्ट्री में कैसे काम करना है। तो आपको जरूरत है एक कंसल्टेंट एंड कोच की, जिसने वर्टिकली बहुत सारी कंपनीज को कोच किया है, बहुत सारी कंपनी को ट्रेन किया है, बड़े-बड़े ब्रांड्स को कंसल्ट किया है, वही आपको एक्सपेंशन की ओर ले जा सकता है। तो सोच समझ के चुनाव करें ताकि आप अपने लक्ष्यों को हासिल करें। इसके अलावा आपके मन में यदि कोई भी प्रश्न है बिजनेस से रिलेटेड, तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आप अपने जीवन में अपने लक्ष्यों को हासिल करें। मैं ईश्वर से ऐसी कामना करता हूं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।